हुआ है हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल और मैं हूँ इंडियन ब्लॉगर कौरी और आप सब लोगों का एक बार फिर से स्वागत करती हूं मेरे चैनल में मेरा चैनल नहीं आप सबी लोगों का चैनल है और अभी इवनिंग का टाइम हो रहा है छे समतिंग कुछ साड़े छे बजने है करेक्ट टाइम मैंने देखा नहीं था और बच्चों के लिए मैं भी दूद लेके आए हूं क्योंकि अभी इसी टाइम काफी धूप है बाहर मतल पर ली दूद दे रही हूं अपने लिए चाय लेक्जाए और इस टाइम ना कुछ खाने का मन करता है थोड़ा तो अपने लिए ब्रेड लेक्याएं और मैं यहां पर क्या मेरा टेप डूंड रही हूं मेरा क्या एक टेप है जो की लगाती हूं मैं ट्राइबोर्ड में आज कल क्या मेरा ट्राइबोर्ड ना थोड़ा सा धिला हो गया है जिसकी वज़े से मोबाइल गिर जाता है और काफी बार गिर गया है तो ऐसा लगता है कि अभी तो कोई ठीक करने भी नहीं बेठा है, जैसे दुकाने कोई शारी सोब बंध है, मोबाइल बगएर अगर गिर गया तो खराब हो गया तो कोई ठीक भी नहीं कर पाएगा, ब्लोग बगएरा बनाना सारा बंध हो जाएगा, तो यहां पर चाय बगएरा दूद बगएरा बच्चों को दे दिया है मैंने अब बस रूम जो दुपहर में बच्चे सोते हैं यहीं खेलते हैं तो उनको थोड़ा ठीक कर रही हूं मैं और जब साधी के बाद में आप आते हो अपनी सस्राल में तो जो आपका रूम होता है ना ऐसा लगता आपकी दुनिया यहीं तक सीमि हैं ऐसा नहीं है घर मेरा काफी बड़ा है और मतलब टू फ्लोर पे हैं मतलब दो मंजिल बना हुआ है ऐसा नहीं कि फिर भी पता नहीं क्यों जो कंफर्टेवल मुझे महसूस होता है वो मुझे अपने रूम के ही अंदर अच्छा लगता है जैसे चाय बगारा पीना मुझ रहा है इनका निचोड गया था बस इनको अभी हवा इतनी तेज गरम चलती है अभी इस टैंब उसको लूही बोलते हैं बच्चे मानते नहीं आप लोग देख सकते हैं हवा खूब चल रही है और मुस्किल से एक घंटे में कपड़े सारे सूख जाएंगे तो मैं इनको नी उथल पुथल पड़े रहना सामान इधर उथर पड़ा रहना है इन सारी चीजों से हमारे जीवन पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है और अभी आनिक यहां पर कैमरा देखके एक्सरसाइज करना शुरू कर दे रहा है आज कले सुबह उड़ जाता है और यहीं पर छट नहीं लग रही होगा बगएरा की और यहां पर बच्चों के साथ में मैं कहरम बोट केलने के लिए आई हूँ बच्चे जीत कर रहे थे अब जाएं भी तो जाएं कहां बाहर इतना निकलने नहीं देते हैं क्योंकि बाहर अभी महौल भी थोड़ा ठीक नहीं है कालोनी में और भी हैं निकल जाते हैं फर हम अभी अपने बच्चों को नहीं निकालते हैं तो पहले एक क्रिक्ट खेलने के लिए बोल रहा था तो मैंने का चलो थोड़ी देर तेरे साथ में कहरम मोट मैं खेल लेती हूँ फिर उसके बाद मैं क्रिक्ट भी खेल लोंगी आज पता नह क्यों ऐसे ही मन कर गया था कि बच्चों के साथ में थोड़ा खेलूं और थोड़ा एंज़ाय करूं वैसे इनके पापा ही इनके साथ में खेलते हैं और थोड़ी देर खेलके मैं इधर गमलों में पानी डालनागी क्योंकि सुबह डालने के बाद भी गमले बहुत जादा और यह आप लोग देख रहे होंगे जो गेंदा का पौधे हैं यह बिल्कुल भी नहीं सूकते हैं क्योंकि इनका मौसम ही यह इनका सीजन है अभी और जो भी पौधे हैं वो थोड़े मुर्जा जाते हैं और मुझे आप लोगों को बता हूं पूजा के लिए फूल मुझे कह काफी है और गमलों में मैंने सारे गमलों में पानी डाल दिया है अब फिर से मैं बच्चों के पास आ गई हूं यह अनिक नहीं मान रहा था कि मम्मा आप खेली नहीं मेरे साथ में तो खेलने के लिए मैं यहां आ गई हूं और आज मुझे थोड़ा क्या खाना बगारा नही कि दी आज बना रही है पाव भाजी बना रही है तो फिर मुझे बनाने की जरूत नहीं तो वो आज वो ही किचन समाल रही है अनिक को क्रिकेट बहुत जादा पसंद है वो कप से बोल रहा है कि मुझे क्रिकेट में डालो क्रिकेट में डालो पर इसको यह नहीं कि अभी यहां पे थोड़ा धीरे खेले और मेरे कितनी बार बॉल लग जाती इसलिए मुझे इतना पसंद नहीं इसके साथ खेलना और य अपने अपने नाम बता दो आप लोग आप कौनो यह लोग ना टिक टॉक गर लें टिक टॉक बहुत अच्छा बना लेती हैं तुम क्या कर लेते हो तुम बस दान्स विटा से लगते हैं चोटे नहीं है वह तेर से प्रांजल करेंगे अब मेरी चांस खतम हमने कैरम भी खेला था भी आप लोग लेट आए हाँ हम आज लेट हो गए क्यों अरे अच्छा यह यह दोनों ट्विंस हैं दोनों जुर्वा बहनेंगे माई प्रिंसेस लेखने इसे देखने हैं और एक देखने धान की हमारे नालो था जालो खेल लोग इस दो नहीं तो तुम लेजा हो चुड़ती अब तुम लोग खेलो मैं जाती हूं ठीक देखा बंदल दीदी मेरे साथ खेलने आप अप्छी से माल लिखा यार तीन सो क्या तीन सो तक लिखना है मुझे तो क्या हो गया । तक बता यह आप ने लिखाए कभी है क्यों नहीं नहीं लिखा मैंने लिखा है जब आपके जैसे थे तो लिखती थी पढ़ने के नाम से आसु आ रहे हैं, पढ़ने के नाम से आसु आ रहे हैं, चलो पढ़ाई करो, सुभै से तुमने पढ़ाई करी, नहीं करी न, आसु आ रहे हैं, तीन सो तक गेंती लिखना है, देखो आप पेंसिल तूट गई है ना एक ने इसमें खुची-खुची रहते हैं जैसे कोई साधी में बिठा उते हैं रोड़ा टेक्षुदार में खुची होते हैं यार साधी करने मज़ा आ गया है बड़ा तुमको पता है तो गाइस आज का ब्लॉग मेरा खतम हो रहा है यहीं पे और आप लोग भी आईए पाव भाजी खाएए और दीदी ने बुला लिया था हम लोगों को उपर से की बन गही है पाव भाजी और जब वो किचन में लगती है तो वो किसी को नहीं आने देती हैं वो खुद के अधास थोड़ा खेल ली बरना इतना टाइम मुझे नहीं मिलता है बच्चों के साथ में टाइम स्पेंट करने के लिए तो तब तक मैंने बच्चों के साथ खेली फिर आ गई हूं नीचे और नेक्स्ट वीडियो मिलती हूं तब तक के लिए बाए बाए कमेंट करके ज़र बताना बच्चों के साथ कैसा लगा मेरा ये ब्लोग बाई बाई